Hello everyone, this is Purwa और आज हमारा ऑनलाइन एग्ज़ाम कैसे होगा इसको लेकर Orientation करवाया गया था सेमेस्टर सिक्स वालों का। तो अलग अलग टाइमिंग में आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस वालों का Orientation था। तो काफ़ी बातें इसमें क्लियर हुई, कुछ क्लियरेंस मिली। इस वीडियो को मैं थोड़ा शॉर्ट रखने वाली हूँ रखने वाली हूँ क्योंकि कुछ बातें हमें भी क्लियर नहीं हुई और चूँकि ये फ़र्स्ट टाइम है तो हमें थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है। तो क्या क्या हमें बताया गया चलिए बताती हूँ। तो सबसे पहले तो आपका जो प्रेडिक्शन चल रहा था कि हमारा एग्ज़ाम गूगल मीट या फिर जूम पर लिया जाएगा, तो ये सारे ऐप्स के थ्रू हमारा ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं होगा। हम हमारे हमें जो बताया जा रहा था उस पर मैंने साइट देखा था, it was something W W W dot live exam dot com था और हमें बताया गया कि एग्ज़ाम हमारा कॉलेज हमें अपना एक आईडी और पासवर्ड देगा, उसी के थ्रू हमारा एग्ज़ाम होगा। एग्ज़ाम के टाइम I guess हमें लिंक प्रोवाइड किया जाएगा, उसमें मैं स्क्रीन पे आपको दिखाती हूँ। तो कॉलेज के साइड से हमें जो भी आईडी और पासवर्ड मिला मि, आ, मिलेगा हमें उसको यहाँ पर इनपुट करना होगा और यहाँ से हमें साइन इन करना है। साइन इन करने के बाद आपको कुछ ऐसा डिस्प्ले मिलेगा जिसमें ये देखिए आपको दिख रहा होगा अपकमिंग एग्ज़ाम आपका, कंप्लीटेड एग्ज़ाम, इसके बाद आपका एक्सपायर्ड एग्ज़ाम। इस तीनों के बारे में आपको कंप्लीट डेटा यहाँ पर डिस्प्ले में आपको शो होगा। जैसा कि अपकमिंग एग्ज़ाम में आपको दिखाई दे रहा है, आपका एग्ज़ाम का नेम लिखा हुआ मिलेगा, लास्ट डेट कब था उसका, उसके अंदर कितने क्वेश्चन है और कितना टोटल टाइमिंग आपको प्रोवाइड किया गया था उसके बारे में। तो इसी तरह से कंप्लीटेड एग्ज़ाम और एक्सपायर्ड एग्ज़ाम के भी आपको वहाँ पर डेटा शो होंगे। इसके बाद हमारे ऑनलाइन टेस्ट को लेकर हमें कुछ चेकलिस्ट और रिक्वायरमेंट्स बताए गए, जैसे कि must have an active, stable and high speed internet connectivity, यानी कि जब आप एग्ज़ाम दे रहे होगे तो आपका इंटरनेट कनेक्टिविटी अच्छा और हाई स्पीड का होना चाहिए। इसके बाद makes your mobile laptop is fully charged, power bank for mobile और UPS inverter for laptop desktop should be available for uninterrupted power supply, यानी कि जब आप एग्ज़ाम दे रहे होगे तो आपका फ़ोन फुल्ली चार्ज होना चाहिए या फिर आपका पीसी लैपटॉप जो भी है। साथ ही आप अपने पास अपना चार्जर रखिएगा for the uninterrupted power supply. इसके बाद student should have sufficient data in F U P plan of service provider, यानी कि आप अपना रिचार्ज जो आपका एम बी जी बी का वैलिडिटी और आपका प्लानिंग है वो देख लीजिएगा। Then if using mobile phone it should be in minimum three G coverage with at least five hundred M B balance data, यानी कि आपके पास फोर जी है तो बेटर है, वरना आपके पास थ्री जी होना ही चाहिए। साथ ही फाइव हंड्रेड साथ ही five hundred M B balance data आपके फ़ोन में होना चाहिए if you are using mobile phone. इसके बाद है आपका close all browsers tabs before starting the online test, यानी कि जब आप ऑनलाइन टेस्ट अपना देने वाले होगे तो उससे पहले आपको आपका जितना भी ब्राउज़र और टैब्स है वो सभी को क्लोज़ कर लेना है, मिनिमाइज भी नहीं करना है, क्लोज़ कर लेना है।
Then once the test starts, do not switch to any other window. On doing so, your attempt may be considered as malpractice और your test may get terminated. यानी कि इसके बाद अगर आप कोई भी अपना विंडो स्विच करते हुए पाए जाते हो तो आपका जो भी आप ऑनलाइन दे टेस्ट दे रहे हो उससे आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ऐसा समझ के कि आप चीट कर रहे हो। Then इसके बाद है to avoid unwanted pops up use the ad blocker is recommended. यानी कि बीच में आपका कुछ डिस्टर्बेंस वगैरह ना हो, इसके लिए आप अपना कॉल ब्लॉकिंग्स वगैरह के कुछ ऐप्स वगैरह आते हैं, आप उन्हें यूज़ कर सकते हो, साथ ही एड ब्लॉकर्स वगैरह को, तो वो आप अपना देख लीजिएगा। इसके बाद है क्लियर ब्राउज़र cache memory on mobile and laptops, clear browsing history and also delete temp files. यहाँ पर बोला जा रहा है आपको आपकी ब्राउजिंग हिस्ट्री भी क्लियर कर लेनी है, फ़ोन का जो कैशे वगैरह है उसको भी क्लियर कर लेना है। अटेंड यहाँ पर नोट्स है, students are recommended to use web browser as Mozilla और Chrome browser etcetera on a desktop, laptop, tab, smartphone. यानी कि अभी जो करंट हमारा चल रहा है गूगल क्रोम ब्राउज़र और मोजिला, आपको यही यूज़ करने के लिए बोला जा रहा है। इसके बाद बताया गया हमें कि जब हम अपना आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन करेंगे तो आपका वहाँ पर जो फेस है वो कैमरा रिकॉग्नाइज करके स्कैन करेगा उसे। यहाँ पर देखिए कुछ और हमारा इंस्ट्रक्शंस है। Photo ID of students may be verified during monitoring by exam department, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। इसके बाद ensure the time of test as late joining after will not be allowed. आपका जो टाइम है आपको उसी टाइम ज्वाइन करना है, लेट ज्वाइनिंग पर आपको अलाउंस नहीं मिलेगा। Disable DND for receiving the test OTP on your registered mobile number, यानी कि अगर आपने डीएनडी को एक्टिव करके रखा है तो उसे डिसेबल कर दीजिएगा, क्योंकि आपके फ़ोन में एक ओटीपी आएगा आपके जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर। देन है students can submit the test before time expires. If time expires test will be submitted automatically. आप अगर आपका कंप्लीट हो जाता है टाइम से पहले तो आप सबमिट कर सकते हो, अदरवाइज टाइम एक्सटेंड होने के बाद आपका ऑटोमेटिक वो सबमिशन ले लेगा। इसके बाद है for any technical queries difficulties immediately mail with proper screenshot and and student detail and email ID. यानी कि अगर आपको कुछ टेक्निकल क्वेरीज डिफ़िकल्टीज आती है तो आप उसका प्रॉपर स्क्रीनशॉट लेकर उन्हें ईमेल कीजिएगा कि मेरे को ऐसे ऐसे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं। इसके बाद हमें डूज और डोंट्स बताया गया, जैसे कि no breaks allowed during test, session may get terminated on grounds of idle time, हमें कोई भी ब्रेक नहीं मिलेगा। And no one other than student should be present, यानी कि अगर आप एग्ज़ाम दे रहे हो तो केवल आप ही वहीं वहाँ पे रहने चाहिए, नो अदर थर्ड और फोर्थ और सेकंड पर्सन। इसके बाद है students have to agree on recording the test session for monitoring purpose, यानी कि जब आप लॉगिन करोगे तो आपसे पहले ही आपका जो अलाउ ऑडियो और वीडियो होता है वो मांगा जाएगा, तो आपको वो अलाउंस देना पड़ेगा, वरना आपका आगे प्रोसेस नहीं बढ़ेगा। फिर अगला है students have to agree to the candidate rules which appearing at the start of the test. आपको सारे रूल्स को भी अलाउ करने होंगे, यानी वही सारे टर्म्स एंड कंडीशन जो होते हैं जिससे आपको लास्ट में I have to agree पे क्लिक करना होता है। Then not agreeing to aforementioned candidate rules agreement may result in cancellation test till further investigation. Okay, यहाँ पर देखिए जब आप लॉगिन करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा आएगा और ये फेस अभी आपका जो दिखाई दे रहा है यहाँ पर स्क्रीन पे, हाँ ये आपका स्कैन होगा। इसके बाद आपको कंफर्म करना होगा। कंफर्म करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंस्ट्रक्शंस खुल जाएगा। Read the instructions carefully starting the before starting the exam. You have three hours to complete the exam. The exam is of total six questions, यानी आपका जो भी इंस्ट्रक्शंस uh, रहेगा सबसे पहले वो आपको शुरू में ही दिख जाएगा। उसके बाद आपका बिगिन टेस्ट पे आपको इसके बाद क्लिक करना होगा। सभी इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। बिगिन टेक्स्ट के बाद ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर हमें दिखाया गया था कि अब देखिए यहाँ पर मान के चलिए आपका क्वेश्चन नंबर वन आया डिफाइल डिफाइन डिजिटल सिस्टम। ओके, तो यहाँ पर हमारा न्यू ये था कि डिफाइन डिजिटल सिस्टम, यहाँ पर देखिए आपका टाइमिंग दिखाया जा रहा है कि आपके पास इतना टाइम बचा हुआ है, वहाँ पर शो होता रहेगा। तो क्वेश्चन नंबर वन पढ़ने के बाद आपको अपना आंसर लिखना है। आंसर के लिए हमें बताया गया कि आप ए फोर साइज़ का पेपर यूज़ कर सकते हो। सजेस्ट हमें सजेशन दिया गया कि आपको रूलर पेपर यूज़ करना चाहिए, बाकी आप चाहो तो बिना रूरल रूलर वाले भी पेपर यूज़ कर सकते हो। इसके बाद एक आंसर आप अपना कंप्लीट लिखने के बाद आप अपना ये टैब जो है उसे बंद करोगे, उसका फ़ोटो क्लिक करोगे। उसके बाद फ़ोटो क्लिक करने के बाद आपको उसका पीडीएफ बनाना है। पीडीएफ I guess बोला गया है फोर एमबी से ज़्यादा एक्सीड नहीं करना चाहिए। और उस पीडीएफ को आपको फिर से बैक आकर यहाँ पर ब्राउज फाइल दिखाई दे रहा है आपको, हाँ वहाँ पर जाकर आपको उस पीडीएफ को अटैच कर देना है। अटैच करने के बाद नीचे में यहाँ पे जो ब्लैंक स्पेस आंसर लिखने का जो ये दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको लिखना है please find the attachment of question number one. इसके बाद आपको सेव कर देना है। फिर आपके सामने जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा उसका सेम आपको आंसर लिखना है। आंसर लिखने के बाद यानी कि यहाँ पर ये करना है कि हर इंडिविजुअल आंसर लिखने के बाद आपको उसका पीडीएफ बनाना है और पीडीएफ को इंडिविजुअली अटैच करना है। ये इसलिए किया गया है कि लास्ट में अटेंड सभी लोग अगर पीडीएफ को अटैच करते हैं तो मे बी सर्वर अटैक वगैरह जो सर्वर काम करना बंद कर देता है वो सब का प्रॉब्लम क्रिएट हो, इससे बचने के लिए।
बाकी यहाँ पर कुछ और बातें बताई गई थी कि आप एट अ टाइम सारे क्वेश्चन देख सकते हो और उसके बाद आप चाहो तो आप अपना प्रीवियस क्वेश्चन पे भी जाके क्लिक कर सकते हो कि मुझे ये यहाँ पर देखिए वन टू थ्री फोर आप जिसका चाहे उस पर जाकर देख सकते हो क्वेश्चन। उसके बाद आप अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग क्वेश्चन को ट्राई कर सकते हो। ओके?
और यहाँ पर सबसे सबसे ज़रूरी बात, जब आप अपना पी एक आंसर लिखने के बाद पीडीएफ को अटैच कर रहे होगे तो हर हर अटैचमेंट पे आपका टाइम काउंट होगा। हर एक आंसर के बाद आपको मैक्सिमम दो टाइम्स दिए गए हैं विंडो को स्विच करने का, और आपका टाइम लिमिट भी दिया जाएगा कि इतने मिनट में आपको वो पीडीएफ अटैच करके आपको दूसरा क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। ओके?
तो आज तो हमारा यही था, बाकी हमारे कुछ स्टूडेंट्स ने कुछ क्वेरीज वगैरह भी पूछी हैं, तो अगर आपका भी सेम इसी तरह से जैसा हमारा सेम सिक्स वालों का एग्ज़ाम हो रहा है इस तरह से होता है, तो आप लोगों का भी Orientation होगा। तो आप लोगों को जो भी दिक्कत है आप अपने Orientation सेशन में पूछ लीजिएगा। ओके, बाकी कुछ भी दिक्कत हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में you are welcome. Thank you.